तो बिटे हम अपनी क्लास शुरू कर रहे हैं हम क्लास में क्या पढ़ रहे थे हमें हम पढ़ रहे थे experimental x-ray diffraction method इसमें हमारे पास तीन method होते हैं first हमारे पास क्यों सा होता है louis method और second हमारे पास होता है crystal rotating method rotating crystal method rotating crystal method and third one अपने पास होता है powder method powder method हम अपने ये दो method class में complete कर चुके हैं तो आज हमें पढ़ना था powder method तो जो हम powder method जो हम पढ़ते हैं यह हमारे पास क्या होता है सबसे easy और convenient method होता है हमारे पास किसी भी crystal की जितनी भी जानकारी चाहिए उसके लिए तो हमारे पास क्या होता है powder method अब हमें कौन सा method पढ़ना है powder method अब हमें पढ़ना है powder method तो powder method जो हमारे 1961 में डी बाई और स्केर दो scientist थे जर्मन के scientist थे यह Germany scientist scientist who gave this method तो सबसे पहले हमें बताना है कि 1961 में डी बाई और स्केर दो scientist थे जिन्नोंने हमें जर्मन साइंटिस्ट थे वो powder method को दिया था हमारे पास यह क्या है it is very easy and convenient method यह हमारे पास काफी easy और convenient method होता है इसमें हम क्या करते हैं पहले हम वह देखते हैं ठीक है फिर बाद में देखेंगे मिसके बारे में कि हमें पढ़ना क्या इसमें तो हमारे पास क्या होता है इसमें भी हम single crystal लेते हैं इसमें हम crystal को crystal की form में ना लेके powder की form में लेते हैं हम जो crystal इसमें होल कराते हैं जहां से हम क्या करेंगे x-ray को incident करेंगे यह हमारे पास monochromatic x-ray है monochromatic x-ray यहां से जब x-ray हमारे पास incident होगी इस crystal पर तो यह हमारे पास क्या है एक diffraction pattern देगा तो इस पर जो crystal होगी ना इस crystal पर जो हमारे पास fall होगी x-ray वो कुछ इस type का pattern से बनेंगे ऐसे जाएंगे ठीक है अब हमारे पास यह एक diffraction मान लो हमारे पास यहां पर एक sheet है या एक film type है जहां पर हमें observation करनी है diffraction pattern की तो जो हमारे पास वो diffraction pattern आएगा वो something इस type से आजाएगा इनके बीच में अंगल होगा theta अगेन हमारे पास यह एंगल अगेन क्या होगा theta तो यह एंगल कितना हो गया 2 theta इसी तरह की formations यहां पर चलती रहेंगी तो यह हमारे पास क्या है इस type का diffraction pattern हमें मिल जाएगा तो यह जो diffraction pattern मिलेगा यह हमारे पास पूरी जो observations होती है वो एक film के अंदर होती है मानलो हमारे पास कुछ है इस type की एक film है something कुछ ऐसे ठीक है यह पूरी observation अपने उस film के अंदर हो रही है ठीक है यह हमारे पूरी observation इस film के अंदर हो रही है ठीक है तो अब हमें क्या करना है है यह हमारे पूरा है यह हमारे पास क्या है film की अधर से हम क्या observations करेंगे और यह हमारे पास पूरा क्या एक spectrum की form में बनेगा देखो उसे हमारे पास particles हैं उन पर हमारे पास क्या है x-ray diffract करेंगी तो अगेन्वों क्या है हमारे पास क्या है, diffraction pattern बनाएगी, वो diffraction pattern बनाएगी, उनके बीच में क्या है, angle theta होना चाहिए, क्यों क्योंकि हमारे पास यह जो method है, वो किसको satisfy करने चाहिए, Bragg's equation को, Bragg's equation अपने पास क्या है, Bragg's equation वो हमारे पास क्या है, n lambda is equal to my 2d sin theta, ठीक है, यह हमारे पास ऐस को सेटिस्फाइय करना चाहिए, अब यह हमारे पास यह को साटिस्फाइय करेगा, तो हमारे पास क्या है, इसके कुछ इंटर्सेक्टिंग फीचर्स हैं, जो हमारे पास बैस्ट शौन करेंगे, इस photography मतलब जो भी हमें आपर इसका result मिलेगा जो भी हमें इसकी observation मिलेगी तो इसे हम लिख सकते हैं an intersecting an intersecting feature which is shown which is shown which is shown best by the powder film powder film या photographic film कुछ भी बोल सकते हो powder film या photographic film is that the resolving power resolving power जो अपने पास ही resolving power है becomes very high becomes very high when the reflected ray is thrown back to the angle of 2 theta when the reflected rays is thrown back thrown back through the angle यह हमारे पास अंगल कितना है यह है 2 theta through the angle 2 theta जो हमारे पास which is nearly होता है 180 degree ठीक है तो हमारे पास यह इसको क्या करेंगे हम हमारे पास equation Bragg's equation यह है हम इसको differentiate करेंगे after differentiating हम इसको बोल देते है equation number 1 ठीक है हमारे पास क्या था equation 1 क्या थी हमारे पास n lambda is equal to 2 d sin theta यह हमारे पास equation 1 थी इसको हम करेंग आफ्टर डिफ्रेंशियेटिंग डिफ्रेंशियेटिंग तो हम डिफ्रेंशियेट करेंगे तो हमारे पास क्या करेंगे with respect to theta तो हमारे पास क्या मिलेगी d n lambda divided by d theta is equal to में अपने पास हो जाएगा 2 d इसको हमारे पास d theta हो जाएगा ना अपने पास 2 d यह अपने पास हो जाएगा 2 d d theta d by d theta ठीक है sin theta प्लस में 2 d sin theta का क्या हो जाएगा cos theta ठीक है अब हमारे पास जो light ray थी वो कौन सी थी monochromatic light ray for monochromatic monochromatic x ray d by d theta into में n lambda वो equal to हमारा क्या हो जाएगा 0 monochromatic के लिए क्यों single light है उसमें कोई change हो नहीं रहा अगर उसके respect में हम change हा रहे है तो वह हमारा किसके equal हो जाएगा 0 के equal हो जाएगा तो जो यह equation अपनी therefore 2 d यह d theta d sin theta into में अपने पास जो d है वो बाहर plus में d cos theta into d theta is equal to में 0 यहां से अपने पास d theta divided by में d इसको हम यह जो d है इसको d dash बोल देते हैं d dash क्योंकि fusion क्रिएट कर रहा है तो अपने पास हो जाएगा d dash divided by d dash is equal to में यह जाएगा तो अपने पास tangent tangent of theta divided by में d यह अपने पास क्या आ गया variation आ गया हमारा theta में जो variation हमारा देगा किसमें d के साथ d dash का ठीक है मतलो change देगा अगर तो हमारे पास d larger है d हमारे पास है क्या d हमारे पास है जो crystal है कोई भी crystal है यह हमारे पास कोई crystal है जिसमें हमारे पास regular arrangement हो रखी है तो यह जो planes है यहाँ पे different planes हो रहे है parallel planes है किस कई type के planes है ठीक है ऐसे भी plane बन सकता है ऐसे भी plane बन सकता है तो हर दो plane के बीच की जो inter spacing है उसे inter planar distance बोलते है जो की जिसे हम represent करते है d से ठीक है तो अपने पास d हो जाएगा अब जितना अपने पास larger d होगा अपना जो theta है वो approach करेगा 90 को theta वहाँ पे किसको approach करेगा 90 degree को और जो incidence angle है अपने पास approaches to 90 degree क्यों हमने लिया है जो 2 theta angle लिया है वो 180 degree के तो यहाँ से अपना theta कितना आ गया 90 degree आ गया ठीक है तो अपने पास जो यह है change in d theta divided by में d d dash यह हमारे पास क्या हो जाएगा very large become very large और जो reflect करेगा यह large होने का मतलब है जो reflection होगा हमारे पास यह जो reflection था यह वाला किससे होगा 2 theta के angle से तो reflection हमारा lies करेगा occur in 2 theta ठीक है तो यह हमारा method क्या हो जाएगा satisfy हो जाएगा और इस method का हम use भी कर सकते है ठीक है इस method को mainly तो हम कहां पर use करते है identification of unknown crystal material को कोई भी unknown crystal material है वहाँ पर हम इसका use करते हैं हम यहाँ पर इसकी कुछ applications है मतलब इस method का use करके हम क्या-क्या पता लगा सकते हैं वो applications अपने पास first जो है किसी भी sample की purity को measure करने के लिए हम इस method का use करते हैं unit and dimension find out करने के लिए हम इस method का use करते हैं और किसी भी crystal को tryze करने के लिए उसकी property को जानने के लिए हम क्रिस्टल का use करते हैं त्यकिति का नेक्स्टी हपार था लू इस उनके कंपैरिजन के काफी easy method थिक है तो आपको बटेई चित आर करना है इसको एक बार समझ में आए तो दुबारा देख लेना कोई डाउट है तो आप में से पूछ लेना ठीक है जब तक आप पढ़ते रहिए all the very best thank you